सो हेलो एवरीवन, अभी twenty one and twenty two September में टू डेज़ का एक Hackathon होने वाला है एस I R T college में। तो हम उस Hackathon में रजिस्ट्रेशन कैसे करें, तो उसकी पूरी डिटेल्ड वीडियो है। कई बच्चों को भी प्रॉब्लम आ रही थी रजिस्ट्रेशन करने में। तो बेसिकली अगर आपको डायरेक्ट रजिस्ट्रेशन करना है तो आप इस क्यू आर कोड को स्कैन करेंगे। स्कैन करने के बाद ये डायरेक्ट आपको रीडायरेक्ट कर देगा कहाँ पे, हमारी website पे Hackathon वाली। तो जिससे क्या होगा, वहाँ पे इजीली रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। और दूसरा तरीका ये होगा कि हम आपको एक लिंक प्रोवाइड करेंगे, या आपको लिंक प्रोवाइड होगी हमारी website पे, और ग्रुप्स में भी अभी हम डाल देंगे काफ़ी सारे। तो आप इस लिंक पे क्लिक करके डायरेक्ट रीडायरेक्ट हो जाओगे हमारी website वाले पेज पे। तो यहाँ पे वीडियो चल रही है और then ये टाइमिंग चल रही है कि कितने डेज़ और बचे हुए हैं अभी। देन वहाँ पे शेड्यूल्ड, पहले पूरा शेड्यूल डिस्कस्ड है कि दो दिनों का जो Hackathon है उसमें क्या-क्या होगा, क्या शेड्यूल है उसका। देन हम उसका ओवरव्यू है पूरा, ठीक है। देन थीम्स हैं, आप किन पर्टिकुलर थीम से प्रोजेक्ट बनाओगे। देन हमारे क्वेश्चन जो आपसे Hackathon से रिलेटेड होते हैं वो सारे के सारे यहाँ पर हैं। देन लास्ट में एक कॉन्टैक्ट है, जैसे आपको और ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम आती है तो आप हमारे कॉन्टैक्ट पे कॉल कर सकते हो इन पर्टिकुलर नंबर्स पे। और, और आपको कुछ डिटेल जाननी हो तो हाँ आप ले सकते हो। देन जिसके लिए हमारी वीडियो बना रहे हैं हम अभी रजिस्ट्रेशन करने के लिए, उस पर आते हैं, ठीक है। तो, तो सबसे पहले आपको हमारी website पे रजिस्टर करना है, ठीक है। रजिस्टर के लिए यहाँ पे name, email ID, phone number, mobile number, password और ये सब डलने वाला है, ठीक है। मैंने ऑलरेडी रजिस्टर कर लिया है, इसलिए मेरे को रजिस्ट्रेशन करने की ज़रूरत नहीं है। मैं डायरेक्ट लॉगिन पे जाऊँगा। और इसके प्रॉफिट क्या है, देखो क्या होगा। सबसे पहले जैसे अगर आपको अपने बिल जनरेट जो आपका होगा वो आपके यहीं पे दिखेगा, आपके डैशबोर्ड पे दिखेगा जो आपने पे किया है मनी, आपने किस किस वेब में, ऐप में या फिर coding किसमें पार्टिसिपेट किया है, वो आपको यहाँ पे सारे अपडेट मिल जाएंगे। बाई चांस अगर आपका पेमेंट हो जाता है बट आपको मेल नहीं आता है या फिर शो नहीं करता है तो आपके डैशबोर्ड पे आपको दिख जाएगा। तो इसका ये प्रॉफिट है। तो आप रजिस्ट्रेशन करोगे, मैं लॉगिन लॉगिन करता हूँ, मेरा तो रजिस्टर है ऑलरेडी। तो रजिस्ट्रेशन करने के बाद आप क्या करोगे, यहाँ पे डैशबोर्ड में जाओगे। देन देखो डैशबोर्ड है या Hackathon का आ रहा है, ये Hackathon पे क्लिक करूँगा तो देखो जो मैंने पे, पेमेंट्स की हैं, सक्सेसफुल पेमेंट्स, वो यहाँ पे शो हो रही हैं। तो ये प्रोफाइल है और यहाँ पे डैशबोर्ड है जिस पे आपका पूरा डेटा रहेगा। तो हाँ, पहले आप रजिस्टर करोगे यहाँ पे। तो ये अप्लाई नाउ का बटन है, आप इस पर क्लिक करोगे तो पहले आपके पास एक ऑप्शन आएगा कि आपको डेवलपमेंट या मोबाइल application डेवलपमेंट या coding किस चीज़ में पार्टिसिपेट करना है, ठीक है। तो मुझे जैसे एग्जांपल के लिए मुझे coding में पार्टिसिपेट करना है, ठीक है। तो पहले मैं अपनी टीम का नाम दूंगा, जैसे एग्जांपल के लिए मैं अपनी टीम का नाम दे देता हूँ माई टीम, ठीक है। देन लीडर नेम, एक ही लीडर होगा, मैं खुद का ही नेम दे देता हूँ। देन फ़ोन नंबर दे देता हूँ, फ़ोन नंबर मैंने अपना फ़ोन नंबर डाल दिया यहाँ पे। Then college name Sagar, Sagar college, branch हमारी है, ब्रांच डाल देते हैं, सॉरी कॉलेज ईयर है ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री, ब्रांच जैसे सी एस ब्रांच है। और मैसेज में आप कुछ भी छोड़ सकते हो, जैसे क्या डाल सकते हैं मैसेज में, कुछ भी अभी तो डाल देते हैं नाइस वर्क, ठीक है। अगर मैं पे पे क्लिक करता हूँ तो ये हमें डायरेक्ट रीडायरेक्ट कर देगा एक क्यू आर कोड पे। यहाँ पे आप U P I I D से भी पेमेंट कर सकते हो, बाकी नेट बैंकिंग और वॉलेट का भी ऑप्शन है। बट अगर आपको क्यू आर कोड दिख रहा है तो हाँ, आप डायरेक्ट इसको स्कैन करोगे और पे करोगे। बहुत ईजी मेथड है, सबको आता है आजकल क्यू आर कोड स्कैन करना। जैसे अभी मैं स्कैन कर रहा हूँ, ठीक है, तो मैंने स्कैन किया क्यू आर कोड, नेम आ जाएगा वहाँ पे tech digi software private limited, जैसा ऊपर लिखा है paying to tech digi software private limited. अगर मैं प्रोसीड टू पे करता हूँ और पेमेंट पे, वेट, मैं पेमेंट कर रहा हूँ और मैंने पेमेंट कर दी है। तो देखो अभी ये पेमेंट हो गई है सक्सेसफुल और ये एक पूरा बिल जनरेट होके आ चुका है, ठीक है। हमारे पास भी इसका स्क्रीनशॉट रहेगा। देन आप अपने मेल पे भी चेक कर सकते हो, आई थिंक मेल पे भी वो हम भेज देंगे, आ जाएगा आपके पास। तो अगर मैं रिफ़्रेश करता हूँ इसे, ये आ गया मेल, देखो hundred rupees paid, amount, hackathon और ये पूरा का पूरा आ चुका है, ठीक है। कोई डाउट? और ये हमारा पूरा, इस पर क्लिक करूँगा तो ये पूरा का पूरा हमारा बिल हमारे पास है। तो पेमेंट की कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप डायरेक्ट पेमेंट कर सकते हो। सेकंड हमारे पास है कि हम अगर वेब डेवलपमेंट में अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पे हमारी टीम का नेम होगा, जैसे हमारी एक पर्टिकुलर टीम होगी, लीडर नेम, देखो अगर यहाँ पे मैं टीम वही डालता हूँ माय टीम, और यहाँ पे फ़ोन नंबर आ जाएगा, कॉलेज ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री, ब्रांच नेम जैसे मैं सी एस ब्रांच से हूँ, और कॉलेज जी ए आर सागर, ठीक है। अगर मैं नीचे आता हूँ तो यहाँ पे हमारा अगर अ, अभी मैक्सिमम जो लोग हैं वेब वेब डेवलपमेंट के अंदर जो हमारा थीम है, जिसके अंदर क्या कर सकते हैं हम फोर मेंबर्स को ले सक-, ले सकते हैं मैक्सिमम।
तो अगर आपकी टीम में एक और मेंबर है, आप मैक्सिमम चार मेंबर ले सकते हो या मिनिमम आप खुद अकेले भी हो सकते हो। तो मैं ये मेरा सेकंड मेंबर हो जाएगा, उसका फ़ोन नंबर, ठीक है, और ईमेल आईडी, ब्रांच और पर्टिकुलर ये सब हो जाएगा, ठीक है। अगर मुझे उसे नहीं रखना है तो मैं इसे यहाँ से क्रॉस करके ओके पे क्लिक कर दूंगा, वो चला जाएगा। अगर मुझे टीम मेंबर्स और ऐड करने हैं तो मैं ऐड पे क्लिक करूँगा, समझ रहे हो। ऐड पे क्लिक करने से एक और मेंबर को आप ऐड कर सकते हो। फिर अगर मुझे एक और मेंबर ऐड करना है, चार मेंबर्स का है, एक दो तीन और एक और मेंबर को ऐड करना है, तो हम ऐसे चार मेंबर्स को ऐड कर सकते हैं। देखो मैक्सिमम आप सिर्फ फोर मेंबर्स ही ऐड कर सकते हो, ठीक है। देन आप यहाँ से फोर हंड्रेड रुपीज़ पे का ऑप्शन आएगा, आपको यहाँ पे सारी डिटेल फिल करनी पड़ेगी, हम्म, ठीक है। मैंने अभी सारी डिटेल फिल नहीं की है, बस मैं डायरेक्ट, हाँ, तो यहाँ से आप क्या करोगे, ये फोर हंड्रेड रुपीज़ का पेमेंट कर दोगे, ठीक है। आप यूपीआई कर सकते हो, यूपीआई का ऑप्शन आ रहा है, इंटर यूपीआई, आप अपनी यूपीआई डाल सकते हो, फ़ोन पे, पेटीएम, गूगल पे, जो भी आप यूज़ करते हो, ठीक है। और नहीं तो आप direct QR code scan करके कर सकते हो, जैसे अभी मैंने लास्ट टाइम किया था। आ, आप अपना क्यूआर कोड स्कैन करोगे, पे करोगे, आपका बिल ऑटोमेटिक जनरेट होके आपके ईमेल पे आ जाएगा, ठीक है। और सिमिलर प्रोसेस है आपकी काहे की, सिमिलर मोबाइल डेवलपमेंट की, ठीक है। उसमें भी आप मैक्सिमम फोर मेंबर्स ऐड कर सकते हो और उसके लिए भी फोर हंड्रेड रुपीज़ ही फीस है। क्लियर है? तो ऐसे आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। और अगर आपको चेक करना है हमारी website पे जाके, तो मैं Saksham Digital Technology website पे क्लिक करूँगा, ठीक है। यहाँ पे मैं ऑलरेडी लॉगिन हूँ, लॉग आउट करता हूँ अभी, फिर बताता हूँ। पेज एरर रुकना, यहाँ पे लिखता हूँ ऐसे, Saksham digital technology dot com, हमें आ गया। लॉगिन पे जाता हूँ, लॉगिन पे मेरा पासवर्ड वगैरह ऑलरेडी पहले से ही डाला हुआ है। क्लिक करता हूँ लॉगिन पे तो ये website खुलती है। देन अगर मैं डैशबोर्ड पे जाता हूँ, डैशबोर्ड पे जाने के बाद मैं Hackathon पे क्लिक करता हूँ तो देखो hackathon, coding, team king, my team segment और जो पूरी की पूरी जो मैंने वेब की टीम बनाई थी, आ, मतलब आ, जो अमाउंट, जैसे कि अभी मैंने याद है आपको, अभी मैंने एक टीम बनाई थी वेब डेवलपमेंट की, पर उसमें मैंने पे नहीं किया था, तो पेंडिंग बता रहा है अमाउंट, वो भी आपको इस website पे शो करेगा लॉगिन करने के बाद। एंड मैंने coding राउंड के लिए हंड्रेड रुपीज़ पे कर दिए थे, तो वो सक्सेसफुल और आपकी पेमेंट आईडी भी बता रहा है। तो देखो यहाँ पे पेमेंट आईडी नहीं है और पेंडिंग अमाउंट है, यहाँ पे भी पेमेंट आईडी नहीं है, पेंडिंग अमाउंट है, क्योंकि मैंने दो बार, एक बार coding का और एक बार ये मैसेज छोड़ा है, मैंने वहाँ पे हम नीचे मैसेज जो लिख रहे थे उसके लिए वहाँ पे पेमेंट नहीं की थी।
तो अगर पेमेंट नहीं होती है तो हम नहीं करते हैं, छोड़ देते हैं, तो वो पेंडिंग बता देता है, वो भी क्लियर है। और अगर आप पेमेंट कर देते हो तो वो इस हमारे पर्टिकुलर डैशबोर्ड पे, हमारी साइट पे भी आ जाएगा, देन आपके मेल पे भी आ जाएगा और उस पर्टिकुलर चीज़ का प्रूफ आपके पास भी रहेगा, ठीक है। ये पे नाउ देन हम ये हमने जो रजिस्ट्रेशन किया था वहाँ पे हमने पे नहीं किया था, उसका ऑप्शन आपके मेल पे भी आ चुका है कि पे नाउ का ऑप्शन, ठीक है। और ये पहली वाली रिसिप्ट। देन अगर इन तीनों में से भी आपके पास रिसिप्ट नहीं आती है, आपने पे कर दिया है, तो आप क्या कर सकते हो, इन पर्टिकुलर ये तीन कॉन्टैक्ट हैं, इन पे कॉल करके आपकी प्रॉब्लम बता सकते हो कि पेमेंट हो चुकी है। बट ऐसा होगा तो नहीं कि आपके पास रिसिप्ट ना आए, बट हाँ आ जाएगी। अगर कुछ बाय चांस कुछ होता है तो आप हमें कॉल कर सकते हो। तो thank you.